अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आयशा खान और आप देख रहे हैं my YouTube channel Aaysha Ka Kitchen. आज आयशा के किचन में बनी है mutton biryani, जो बहुत टेस्टी बनी है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। घर आए मेहमानों को जब आप ये बिरयानी खिलाएंगे तो मेहमान आपकी तारीफ़ किए बगैर नहीं रहेंगे। और इसे बनाना भी बहुत आसान है। इसे बनाने के लिए मैंने ये एक गिलास चावल लिए हैं। इसे अच्छे से हम वॉश कर लेंगे। और ये मैंने चार गिलास पानी लिया है। इस पानी को हमें अच्छे से गर्म करना है। इस पानी में तेज़पान डाले हैं, बड़ी इलायची डाली है, दालचीनी डालेंगे, लौंग डालेंगे और थोड़ी सी काली मिर्ची डालेंगे। और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक ऐड करेंगे। जब पानी अच्छे से बॉईल हो जाएगा उस वक्त हम इसमें चावल मिक्स कर देंगे। छः से सात मिनट में हमारे चावल अच्छे से पक जाएंगे। हमें इन चावल को 90% तक कुक करना है। इस चावल को बीच-बीच में हम चलाते रहेंगे। चावल आप जब भी बनाएं तो पहले पानी को बॉईल कर लें, उसके बाद उसमें चावल को ऐड करें तो चावल खिले खिले बनेंगे। फ्लेम को लो कर देंगे और हम इसे ढक देंगे। बीच-बीच में हम इसे देखते रहेंगे। लगभग छः से सात मिनट में हमारे चावल लगभग 90% कुक हो चुके हैं। अब हम इसे छान लेंगे। इसे ठंडा होने देंगे और अब हम मटन बना लेंगे। मैंने 700 ग्राम मटन लिया है। इसे अच्छे से वॉश किया है। इसमें 200 ग्राम प्याज ली है, लगभग 200 ग्राम प्याज लेना है। टेस्टी के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ी सी हल्दी ली है। इस मटन को हमें इतनी देर पकाना है कि इसका पानी ड्राई हो जाए। जब भी आप मटन बनाएं तो इस तरीके से मटन का पानी ड्राई करें, वो मटन ज़्यादा टेस्टी बनेगा। इसमें हम थोड़ा सा पिसा हुआ मटन मसाला डालेंगे और मटन को कंटिन्यू चलाते रहे। बड़े बर्तन में बनाएं तो ये काम हमारा जल्दी हो जाएगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप फर्स्ट टाइम मेरा चैनल देख रहे हैं, आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन भी ऑन कर दें ताकि मेरी जो भी न्यू वीडियो आई उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आठ से दस मिनट में मटन का पानी अच्छे से ड्राई हो गया है।
देखो, नज़र आ रहा है मटन पूरी तरह से ड्राई हो चुका है। अब एक दूसरे बर्तन में मैं थोड़ा सा कुकिंग ऑयल ले रही हूँ। जिस बर्तन में मुझे बिरयानी बनाना है, उसी बर्तन में मैंने ऑयल लिया है। इस ऑयल में हम प्याज फ्राई करेंगे। मैंने दो बड़े साइज़ की प्याज ली है और इस प्याज को हमें एक समान कट करना है। प्याज अच्छे से फ्राई हो गई है। इस प्याज को हम निकाल लेंगे। अब हम इस ऑयल में हरी मिर्ची फ्राई करेंगे। हरी मिर्ची के बीच में से दो पीस किए हैं। हरी मिर्ची भी अच्छे से फ्राई हो गई है। हरी मिर्ची फ्राई करने के बाद हम इस ऑयल में लहसुन अदरक फ्राई करेंगे। लहसुन अदरक डालने के बाद हम इसमें एक टमाटर का पेस्ट ऐड करेंगे। टमाटर को हमें इतनी देर फ्राई करना है कि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए और हमें इसमें ऑयल नज़र आने लगे। ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। फ्लेम को लो करेंगे और अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड कर देंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्ची ली है। मिर्ची डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि हमारा मसाला जले नहीं। मसाला अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें ये मटन ऐड कर देंगे। मटन को हमें इस मसाले के साथ में अच्छे से फ्राई करना है। पंद्रह से बीस मिनट में हमारा ये मटन अच्छे से पक जाएगा। आप चाहें तो प्रेशर कुकर में भी मटन बना सकते हैं। मटन को चाला लगाते रहें। मैंने थोड़ा सा कोकोनट लिया है, फ्रेश कोकोनट लिया है और ये पंद्रह से बीस काजू ली है। इसका हम पेस्ट बना लेंगे। थोड़ा सा दही डाला है। दही हमें ताज़ा लेना है। दही को भी हम इस मटन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें थोड़ी सी फ्रेश क्रीम ऐड करेंगे। दूध के ऊपर जो मलाई आती है, मैंने वो मलाई ली है। मलाई भी इसमें हमें अच्छे से मिक्स करना है। मलाई को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद मैंने इसमें काजू और कोकोनट का पेस्ट डाला है। अगर फ्रेश कोकोनट नहीं है तो हम कोकोनट पाउडर भी ले सकते हैं। फ्रेश कोकोनट का टेस्ट ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब हम इस मटन को ढक देंगे और बीच-बीच में हम इसे देखते रहेंगे।
लगभग पंद्रह मिनट में मटन अच्छे से गल चुका है। इसको चेक करें अच्छे से गला या नहीं। जब ये मटन अच्छे से गल जाएगा उस वक्त हम इसमें बिरयानी मसाला डालेंगे। बिरयानी मसाला डालने के बाद हम इसमें बारीक कटा पुदीना और हरा धनिया ऐड करेंगे। ये मैंने आधा मटन एक दूसरे बर्तन में निकाल लिया है। हमें लेयर वाली बिरयानी बनानी है तो बिरयानी हमेशा बड़े बर्तन में बनाएं। अब हम इसमें राइस डालेंगे, बॉइल्ड राइस। चावल को ठंडा करने के बाद ही आप इसमें डालें तो चावल खिले खिले रहेंगे। मटन और चावल की लेयर के बाद मैंने इस कटोरी में दही लिया है। इस दही में हम फूड कलर ऐड करेंगे और इस चावल के ऊपर हम ये फूड कलर डाल देंगे। फूड कलर से बिरयानी का लुक बड़ा अच्छा रहता है। आप अगर इसे स्किप करना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। बारीक कटा हरा धनिया और पुदीना डालेंगे, फ्राई की हुई प्याज डालेंगे, टमाटर और हरी मिर्ची हम इसमें डालेंगे और इसी तरीके से हम एक पर एक लेयर लगाते जाएंगे। तो है ना आसान तरीका बिरयानी बनाने का। हम सबको लगता है कि बिरयानी बनाना बहुत मुश्किल काम है, लेकिन कोई काम मुश्किल नहीं होता है। ये हम दूसरी लेयर लगा रहे हैं। जैसे हमने पहले लेयर लगाई थी, बस वैसे ही हमें ये सेकंड लेयर भी लगानी है। आप बिरयानी जब भी बनाएं, जब हम लेयर लगा रहे हैं तो बर्तन थोड़ा बड़ा लें। बड़े बर्तन में बिरयानी ज़्यादा अच्छी बनती है। आपने मेहमानी में देखा होगा कि बड़ी बड़ी देग में जो बिरयानी बनती है, आधी से ज़्यादा वो देग खाली रखी जाती है। तो आप ये ट्रिक को फॉलो करें, आपकी बिरयानी बहुत टेस्टी बनेगी। बिरयानी का लुक इतना अच्छा होता है कि देखकर ही खाने का दिल करता है। तो आप भी इसे बनाएं। अब लास्ट में हम कोयला लेंगे। इस जलते हुए कोयले पर हमें घर का बना हुआ घी डालना है। घी डालने के बाद हम इसे लगभग पाँच मिनट के लिए ढककर रखेंगे। जब बिरयानी को इस तरीके से स्मोक दिया जाता है, वो बिरयानी बहुत टेस्टी बनती है। धीमी आंच पर इसे रखना है। लगभग पाँच सात मिनट के बाद हम इसे देख रहे हैं।
अब हम इसे सर्व करेंगे। बिरयानी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। बहुत टेस्टी और बहुत आसान तरीके से हम इसे बना सकते हैं। Aaysha Ka Kitchen में तो mutton biryani बन चुकी है। आपके किचन में कब बन रही है? आप भी बनाएं और मुझे बताएं कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी है। इंशाल्लाह बहुत जल्दी एक न्यू रेसिपी के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।